अंधेरी रात, डराती आवाज, बच्चों को बांधकर अपने पल्लू से छुपाकर सुलाती हर मां, सुनाई देती भेड़िए की आहट से तलाशने के लिए भागता पूरा गांव। यह मंजर है उत्तर प्रदेश के 50 से ज्यादा गांव का, क्योंकि वहां पर आदमखोर भेड़िए ने अपने पैर पसार रखे हैं और एक के बाद एक परिवार के उन मासूमों को शिकार बना रहा है जो गलती से भी उसे दिख जा रहा है। ऐसे में हमारी News1 India की टीम इस पूरे मामले को लेकर जब पड़ताल करने के लिए निकल पड़ी तो उन्होंने भी पसरा सन्नाटा और घर के बाहर पहरा देते लोग उन्हें नजर आए। इतना ही नहीं, News1 India के संवाददाता मोहसिन खान ने भी उन तमाम तस्वीरों को अपने कैमरे में कैद किया जो इस बात की गवाही देते हैं कि इस वक्त प्रशासन भी मुस्तैद है और गांव वाले भी प्रशासन का पूरा साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। जब हमारे संवाददाता ने पुलिस वालों से बातचीत की तो उन्होंने क्या कुछ कहा, चलिए आपको सुनवाते हैं।
रूपनारायण साहब, ये बताइए क्या सूचना मिली थी आप लोगों को?
सूचना मिली है कि करीब आठ साढ़े आठ बजे दो भेड़िया दिखाई दिए। तुरंत गांव वालों ने इकट्ठा हुआ, वो भग गए और तुरंत फोर्स चारों तरफ से चली आई है, गांव में घूम रही है। पुलिस लाइन से भी फोर्स है, थाना रामगांव की फोर्स लगी हुई है, सभी लोग मुस्तैद हैं और जहाँ जहाँ सूचना मिल रही गाँव में वहाँ भी फोर्स लगा दी गई है।
हम्म, कितने गांवों में अब तक ऐसी सूचना मिली है जहां जहां फोर्स लगाई गई है?
चार गाँवों में।
हम्म, कौन कौन से गांव हैं?
पड़ोहिया है, आसमानपुर है, राघवजोत है और धर्मकुंडा है।
हम्म।
चार गांव है, चारों गांव में फोर्स लगा दी गई है।
अच्छा, एक बात बताइए रूपनारायण साहब कि जिस वक्त आपको सूचना मिली थी तो आप यहाँ पर पूरी तरह से हथियारों से और लाठी डंडों से लैस होकर यहाँ पर पहुंचे?
जी, मुस्तैद हैं, असलाह और डंडों से, टार्च से सभी लोग मुस्तैद हैं।
गिरधरपुर गांव में कल भी एक बच्चे पर अटैक हुआ था, तो क्या उसी को लेकर ये एक शोर शराबा मचा कि फिर दोबारा से भेड़िया आ गया?
नहीं, सूचना ये मिली कि जहां अटैक किया भीड़, भेड़िया पुनः उसी जगह दिखाई दिया है।
अब तो सरकार की ओर से उसको मारने के भी आदेश हो गए हैं।
जी।
क्या आदेश आए हैं?
आदेश वही मारने के लिए आदेश हुए हैं।
अब तक तो आप बदमाशों का एनकाउंटर करते थे, भेड़िया मिला तो उसका भी एनकाउंटर होगा।
जी हाँ, एनकाउंटर होगा, मानव जनहित में एनकाउंटर होना ही चाहिए।
बिल्कुल जाहिर तौर पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी मानव हित को देखते हुए, क्योंकि लगातार जो वन्य जीव है उसका जो हमला है वो मानवों के ऊपर बढ़ता जा रहा था, तो उस पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा था कि अगर जरूरत पड़ी तो फिर आदमखोर भेड़िए को मारा भी जा सकता है और उसको लेकर अब आदेश आ गए हैं। और उसी के मद्देनजर अब पुलिस प्रशासन ने बहराइच की जो महसी तहसील है और उससे जो प्रभावित नब्बे गांव हैं जहां पर भेड़िए का आतंक लगातार बढ़ता जा रहा है, वहां पर हर जगह पर पुलिस को डिप्लॉय कर दिया गया है और हथियारों के साथ डिप्लॉय किया गया है। अगर आदमखोर भेड़िया दिखाई देता है तो उसका सीधा सीधा एनकाउंटर किया जाएगा, यानी उसको सीधा गोली मारी जाएगी। और भेड़िए के शूट एंड साइट के ऑर्डर होने के बाद अब पुलिस ने पूरी तरह से कमान संभाल ली है।
भेड़िए से अपने परिवारों को बचाने के लिए गांव वाले रात रात भर अपनी नींद को कुर्बान कर रहे हैं। इतना ही नहीं, रात रात भर रिक्शे से अनाउंसमेंट की जा रही है। बच्चों को घरों के बाहर ना सुलाए जाने की हिदायत दी जा रही है ताकि किसी भी तरह से भेड़िया हमला ना भेड़िए से अपने परिवारों को बचाने के लिए गांव वाले रात रात भर अपनी नींद को कुर्बान कर रहे हैं। इतना ही नहीं, रात रात भर रिक्शे से अनाउंसमेंट की जा रही है। बच्चों को घरों के बाहर ना सुलाए जाने की हिदायत दी जा रही है ताकि किसी भी तरह से भेड़िया हमला ना कर सके। वहीं इस पूरे वीडियो में भी आप देखेंगे कि लोग भेड़िए से बचने के लिए थाली भी बजा रहे हैं और लाठी डंडे के साथ खेतों में भी लगातार पहरा दे रहे हैं। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। तब तक के लिए देखते रहिए News1 India.